वेल्कम टुश्टों डिक्टेशन अगर आप चैने पे नए है तो चैने को सब्स्राइब कर लें और बेल आइगान जरूर दबाएं डिक्टेशन पांच सेकिंड बात सुरू होगा रेडी स्टार्ट भारत में विमानन कमपनियों का जिस तरह से भठा बैठता जा रहा है वह चिंता का विशय है हालात बता रहे हैं कि अगर सरकार ने विमानन छेतर के लिए जल्द ही सुधारात्मक कदम नहीं उठाए गए तो देश का विमानन उद्योग चौपट हो जाएगा इस वक्त देश की सबसे बड़ी सरकारी विमानन कमपनी एयर इंडिया जिस दैनी हालत से गुजर रही है उससे तो लग रहा है कि भारत में विमानन कमपनियों का भविश्य अंधकार में है ताजा खबर यह है कि एयर इंडिया को जल्द ही कोई खरीददार नहीं मिला तो छह महीने के भीतर कमपनी बंद हो जाएगी कमपनी पर इस वक्त साथ हजार करूण रुपए का करजा है और सरकार को इससे निपटने का एक मात्र रास्ता इसके वी निवेश से दिख रहा है लंबे समय से कोशिसें चल रही है कि इसे किसी को बेच कर पिंड छुडा लिया जाए लेकिन किसी ने भी अब तक इसे खरीदने में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखाई है हाला कि सरकार इसे जिन्दा रखने के लिए बताओर आकसीजन इसमें थोड़ा थोड़ा करके पैसा डालती रही है लेकिन इससे सिर्फ यही संभव हो पा रहा है कि कमपनी किसी तरह से अपनी सेवाओं को बनाई हुए है सिर्फ एयर इंडिया ही नहीं दूसरी विमान टमपनियों ने भी पिछले कुछ सालों में जिस तरह से दम तोड़ा है उससे यह तो साफ हो गया है कि इस छेत्र में कारोबार की प्रबल संभावनाओं के बाद भी भारत अभी तक विमानन छेत्र को संभालने और सुचारू रूप से चलाने के लायक नहीं बन पाया है एयर इंडिया के वी निवेश की चर्चा लंबे समय से चल रही है पिछले साल भी सरकार ने इशदिसा में कदम बढ़ाये थे लेकिन मामला सिरे इसलिए नहीं चड़ पा रहा क्योंकि एक तो सरकार 24 फीसद सेयर अप और अधिकार अपने पास रखना चाहती है और दूसरी बड़ी समस्या यह है कि कमपनी पर इतना ज़्यादा कर्ज है कि कोई भी इसे खरीदने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा लगातार कर्ज बढ़ने से यह संकट और गहराता जा रहा है वीरिवेश की चर्चाओं के बाद कमपनी में नियुक्तियां पदुन्नती जैसे काम रोक दिये गए और 15 जुलाई तक के खाते भी बंदकर दिये गए थे ताकि बोली लगाने के लिए इन्हे खातों को आधार बनाया जा सके कमपनी में इस वक्त दस हजार से ज़्यादा कर्मचारी है कमपनी की माली हालत खराब होने की वजह कूपरबंधन तो है ही उससे भी बड़ा कारण यह है कि सरकार पर इसका लंबे समय से 1100 करोण रुपए से भी ज़्यादा बकाया है इसमें 500 करोण रुपए से ज़्यादा का बकाया तो सिर्फ प्रधानवंत्री कार्याले और कैबिनेट सचिवाले पर ही है जाहिर है अतिविशिस्ट लोगों की चार्टर उडानों की इस बकाया रकम ने भी एर इंडिया को खोखला करने में बड़ी भूमी का निभाई है आज हालत यह है कि विमानों के इंजन बदलने तक के लिए कमपनी मदद का मुह ताक रही है कभी देश की नंबर एक कमपनी होने का दावा करने वाली जिट एरवेज भी ऐसे ही खत्म हुई यह विमानन कमपनियों के लिए खत्रे की घंटी थी लेकिन तब हमने कोई सबक नहीं सीखा और कोई ऐसे नीतिगत कदम नहीं उठाए जो और कमपनियों को इस हालत में पहुचने से रोकते माना जा रहा था कि जितनी जादा कमपनियां बजार में होंगी उतनी ही पतिस परधा बढ़ेगी और विमानन छेत्र मजबूत बनेगा लेकिन होता उल्टा गया कमपनियां भारी घाटे में जाती रही प्रबंधन खतरे को भाप नहीं पाई किंग फीसर जैट जैसी कमपनियों पर बैंकों का भारी कर्ज चड़ता गया अब एर इंडिया भी उसी रास्ते पर है अगर डिक्टेशन अचलागा हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और ऐसे डिक्टेशन डेली पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें